durg में हुए मंत्री यादव की हत्या के मामले में durg पुलिस को कामयाबी हाथ लगी है। इस मामले से जुड़े सभी आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर धर दबोचा, जिसके बाद कोतवाली पुलिस ने पकड़े गए आरोपी को घटनास्थल ले जाकर रीक्रिएशन कर जानकारियां ली। durg के गंजपारा में हुए हत्या के मामले में फरार आरोपी के पकड़े जाने के बाद durg पुलिस ने घटना का रीक्रिएशन करने घटनास्थल ले जाकर मामले की जानकारियां ली। बता दें, आरोपी चंदू दुबे के साथ हिस्ट्री शीटर अजय दुबे को भी पुलिस ने कोंडागांव से गिरफ्तार कर लिया है। ये दोनों आरोपी रिश्ते में सगे चाचा भतीजे हैं। दोनों हत्या की घटना के बाद से फरार बताए गए थे। इससे पहले durg पुलिस ने पहले पकड़े गए तीनों आरोपियों से रीक्रिएशन करवाया था। वहीं रविवार को दुर्ग कोतवाली थाना प्रभारी महेश ध्रुव के नेतृत्व में फरार चंदू दुबे और अजय दुबे से घटना स्थल ले जाकर मामले की जानकारियां ली। चंदू दुबे ने बताया कि किस तरह से उसने इस घटना को अंजाम दिया था और पूरी जानकारी बताई। इस दौरान दुर्ग कोतवाली पुलिस के आरक्षक और पुलिस टीम घटनास्थल पर मौजूद रही। इस संबंध में दुर्ग कोतवाली थाना प्रभारी महेश ध्रुव ने मीडिया के समक्ष जानकारी दी।
तो गंजपारा नाका चौक में एक मर्डर हुआ था, जिसमें चार लोगों ने मंत्री यादव की वहाँ पर हत्या कर दी थी, जिस पर से तीन आरोपियों को पहले ही अरेस्ट कर लिया गया था। एक आरोपी अमिताभ उर्फ चंदू दुबे जो है वो फरार था, तो उसको अरेस्ट किया गया है और उसके साथ में जो उनका जो चाचा था, जो उसको छिपा कर रखा हुआ था और उस षड्यंत्र में भी शामिल रहा है, उसके साथ उसकी भी अरेस्टिंग की गई है। दोनों को रिक्रिएशन के लिए गंजपारा नाका चौक में ले गया था कि किस तरीके से अपराध हुआ और अपराध करने के बाद में किस दिशा में वो भागे थे। तो दोनों आरोपियों को अरेस्टिंग करने के बाद में उनका अभी रिमांड पर उनको भेजा जा रहा है। हाँ, और पांच आरोपी थे, पांचों आरोपी पकड़ा चुके हैं। मौका घटना स्थल पे चार थे और एक चूंकि षड्यंत्र में शामिल था और उसको छिपाने में शामिल था, इस वजह से उसको भी आरोपी बनाया गया है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.